तीसरे चरण के मतदान की प्रक्रिया शुरू हो गई है और एटा की चारों विधानसभा सीट पर इस चरण में वोट डाले जा रहे हैं। मेरे साथ इस वक्त एटा सदर के एक पोलिंग स्टेशन पर वोट देने पहुंचे BJP से राज्यसभा सांसद Harnath Singh यादव मौजूद है बातचीत करने के लिए। मुझे लगता है उस लाइन में, उस कतार में सबसे पहले आप ही थे।
हाँ, मुझे बहुत प्रसन्नता है कि मैंने प्रथम बार सबसे पहले मैंने वोट डाला है। हाँ,
मतलब हम जो अक्सर लोगों से पूछते हैं कि पहले जलपान के पहले मतदान, तो आपने जलपान किया या मतदान ही सबसे पहले?
हमने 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 पहले मतदान किया है, उसके बाद अब जाकर के जलपान कराएंगे और आपको भी हम आमंत्रित करते हैं, आप दिल्ली से आए हैं। हाँ हाँ।
शुक्रिया। पहले तो आप जो इंक्ड फिंगर है वो दिखाएं और बाकी लोगों से भी अपील करें कि आप सबसे पहले मतदान करने पहुंचे हैं। इस इलाके के लोग भी बड़ी संख्या में मतदान करने पहुंचे।
मैं अपने सभी मतदाता भाइयों से निवेदन करता हूं, अपील करता हूं कि ये मतदान का जो काम है बहुत पवित्र काम है। इस आप एक बटन दबा करके और अपने क्षेत्र का, अपने प्रदेश का आ, क्या नाम है, भविष्य का फैसला करेंगे। इसलिए मैं आप सभी से अपील करता हूं कि आप तुरंत शीघ्र से शीघ्र अपने परिवार घर से निकलें, घर के सारे सदस्यों को लेकर के और मतदान करें, आकर के शत प्रतिशत मतदान करें। मैंने अपने परिवार के जितने भी मत थे वो पूरे जो हैं डलवा दिए।
डलवा दिए हैं। इस इलाके में अगर मैं सिर्फ एटा की बात करूं तो चारों की चारों सीटें BJP के पास है फिलहाल। इस बार कितनी उम्मीदें Harnath Singh यादव लगा रहे हैं चारों सीटों पर?
देखिए, ये चुनाव जो है पिछले अन्य सभी चुनावों से बिल्कुल अलग है और Bharatiya Janata Party ने पिछले पांच वर्ष में आदरणीय योगी जी और मोदी जी के नेतृत्व में जो विकास के काम किए हैं, जन कल्याण के काम किए हैं, कानून व्यवस्था को जिस तरीके से सुधारा है, अपराधियों पर जिस तरीके से अंकुश लगाया है और वो कोरोना के संकट काल में जिस तरीके से गरीब, अत्यंत निर्धनतम लोगों को, गरीबों को और उनको फ्री राशन दिया है, तेल दिया है, चीनी दिया है, पैसा दिया है, आर्थिक सहायता की है, ये प्रमुख मुद्दे हैं इस चुनाव के। और और Bharatiya Janata Party इन सभी मुद्दों पर पूरी तरीके से खरी उतरी है और ये जन जन तक ये आवाज है कि Bharatiya Janata Party.
जी, तो यहाँ की जनता अपने प्रत्या जो यहाँ BJP ने जिन प्रत्याशियों को उतारा है उनके नाम पर वोट देगी या काम पर?
देखिए, मैं केवल चार सीट की बात एटा जिले की नहीं करूंगा कि हमारा पुराना जिला कास, जिसमें कासगंज भी आता है, एटा कासगंज दोनों जिलों में सातों सीटों पर Bharatiya Janata Party के प्रत्याशी प्रचंड बहुमत के साथ जो है जीत करके आ रहे हैं और Uttar Pradesh Uttar Pradesh के अंदर हम 300 से सीटें पार करके सरकार बनाने जा रहे हैं।
वक्त तक मुलायम सिंह यादव का ये गढ़ माना जाता रहा है एटा, और आज की स्थिति कुछ ऐसी है कि बिल्कुल नेक टू नेक फाइट मानी जा रही है। ऐसे में किस तरीके से जीत का दावा कर रहे हैं?
देखिए, पहले तो मैं मीडिया वालों को ये कहूंगा कि ये मुलायम सिंह जी के किसी का भी गढ़ नहीं है, Bharatiya Janata Party का गढ़ है।
हमने देखिए 2014 में सारी सीटें लिया, 17 में हमने उनको हराया, 19 में हराया और 22 में भी हराने जा रहे हैं बुरी तरीके से, और 24 में भी हम सारी सीटें जीतेंगे, ये सुनिश्चित है, क्योंकि Bharatiya Janata Party ने विकास की दृष्टि, जन कल्याण की दृष्टि से, कानून व्यवस्था की दृष्टि से और जो उच्च मानदंड स्थापित किए हैं आम जनता में उसकी पैठ है। इसलिए संपूर्ण जनता जो आदरणीय मोदी जी का मंत्र है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, इस मंत्र को साकार करने के लिए भाजपा को सपोर्ट कर रही है।
बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। तो ये BJP से सांसद है राज्यसभा के Harnath Singh यादव। सबसे पहले पोलिंग करने तो पहुंचे ही हैं, लेकिन इसके साथ साथ चारों ही सीटों पर BJP के जीत का दावा कर रहे हैं। मैं आपको बताऊं कि पिछली बार यानी पिछले विधानसभा चुनाव में 2017 के चुनाव में चारों ही सीटों पर BJP ने जीत दर्ज की थी, जबकि अगर हिस्ट्री देखें यानी उसके ठीक पहले पांच साल पुराना रिकॉर्ड देखें तो चारों सीटों पर सपा ने जीत दर्ज की थी। लेकिन इस बार क्या होगा, क्या चारों की चारों सीटों पर किसी एक पार्टी क्लीन स्वीप कर पाएगी या इस बार आंकड़ा और खेल दूसरा देखने को मिल सकता है? अपने सहयोगी वरुण के साथ निधिश्री, ABP NEWS, एटा।